सभी को नमस्कार सभी का स्वागत भारते योग संस्थान वेश्ट एंकलेव जिला से चलाई जा रही सुन्दर लाई योग कक्षा में आज रविवार का दिन है हमारी वीकली प्रानयाम भ्यान स्पेसल क्लास होती है और आज हमारे साथ प्रियल हमारी युवा साधिकल भोत ही सुन्दर साधना भोत ही सुन्दर अवाज तो आईए शुरुवात करते हैं सुक्षन क्रियाओं से सरपर्थम हमेशा की भांती दोनों पाउं सामने दोनों हाथों का पीछे स्टैंड मना लें और अधिक से अधिक पंजों को आगे पीछे करेंगे अपनी छमता का ध्यान व बनाकर करेंगे जहरे पर लगातार मुस्कुराहट बनाकर करेंगे मुस्कुराहट लाकर करेंगे करते जाएं करिए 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 ज्यादा से ज्यादा खिचाव आने दीजिए अब केवल पंजे को एक बार लेट पंजे को अंदर एक बार राइट पंजे को अंदर केवल पंजे को आगे पिछे करिए लेट राइट जैसे करते जाएए अपनी और आए अधिक सरी खिचे सामने की और वाला पंजा अधिक सरी सामने करते जाईए जी भोध बढ़िया करिए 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 दोनों पाउं को एक फिट खोल कर दोनों पाउं के अंगुठे आसन पढ़ गाईए छोटी उंगली बाहर की और करते जाईए वेरी गुड वेरी गुड करिए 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 बहुत बढ़िया कर रहे हैं जी बिना समय गवाए एक एक सेकिंड को हमने यूटिलाइज करना है पूरे उत्सा के साथ पूरे विश्वाश के साथ हर एक किरिया हमने पिछले दिन से अच्छी करने है वेरी गुड बेटर करते जाईए करते जाईए से आएंगे वाप पेस हलका विस्तराम लेंगे समये स्वास अब आसन पर दोनों पाव मिला ले और आसन पर चलेंगे इस परकार से हाथों को चलाएंगे और अपने हिप्स को एडियों को भी हलका हलका पूरे आसने धीरे-धीरे यात्रा करनी है धीरे-धीरे मस्ती के साथ गर्दन को यथा संभव सीधा रखना है कमर भी सीधी रहे जैसे हम दही भी लोते हैं इस परकार से करनी है कि रिया भुजुर्ग साथी आगे मुमेंट ना करें अपनी जगह पर बैठके ही हाथों को चलाएं वेरी गूड वेरी गूड पर बढ़िया करिए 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 जी करिए आज हम कुछ नई किरियाएं मिकरवाएंगे नए आसन मिकरवाएंगे ध्यान से आपने सुनना है करते जाइए जी धीरे धीरे आएंगे वापेस पुने थोड़ा विस्राम ले ले समानने स्वास मुस्कुराते रहें पाउं को ढिला छोड़ दे अपने राइट पाउं की एड़ी को लेफ पाउं के उपर रखें अंगुठे वरुमली के बीच म में फसाएं और अब अपने दोनों पंजों को लेफ्ट सैड में लेकर जाएं अब फिर वापिस लेकर आएं फिर लेफ्ट में लेकर जाएं करते जाइए सब्सक्राइब कोशिश कीजिए उपर वाले पाउं का उठा लगे पीछे हाथ का थोड़ा सहरा ले अथेली का सहरा ले करिए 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 करते जाएए आएंगे मध्य में और पाउं को नीचे रखें दूसरी और से करेंगे लेफ्ट पाउं की एड़ी, राइट पाउं पर और अब की बार राइट सैड में लेकर जाएंगे, फिर से मध्य में लेकर आएं, फिर से लेकर जाएं राइट सैड में, वैरिगुर्ण, भूद बढ़ी है, देखें भूद ही अच्छा इसका, हम इसको मरकट आशन की तरह भ हुए आ जाएंगे जी वापेस हलका विस्राम ले लेंगे समन्य स्वास परसंता चेहरे पर चलिए जी एक बार लेक्ट पाउंड को अंदर करेंगे एक बार राइट पाउंड को हर बार एड़ी आसन अपने स्वीर के साथ लगाईए हथेली की स्थिती अपनी स्वीधा के साथ से रखे हैं चलिए जी वापेस आएंगे दोनों पाउंड से करेंगे एक बार भोध बढ़िया अब पाउंड को सीधा कर देंगे दोनों हाथों को आपस में इंटर लोग करेंगे और अब अपने एडियों को उठा देंगे हाथ को उठा देंगे जैसे हस्ट पादोतार आसन करते हैं ऐसे केवल हिप्स आपके आसन पर रहें करिए जी करिए भोध आपकी थाई भी उठे पंजे तने रहें कोहनिया सीधी रहें थीरे थीरे आएंगे वापेस उन्हें मुस्कराते हुए विश्राम की स्थिति रिलेक्स समान्य अस्वास होने दें बटर फलाई करेंगे एडियों को निकट लेकर आए और दोनों हाथों से पंजों को क्लैंप करके दोनों घुटने उपर नीचे करने प्रारम कर दें कमर को सीधा रखना है जी गर्दन को सीधा रखना है करते जाएंगे मुस्कुरा करते जाएंगे भोत बढ़िया महसूस करना है जी आपने हर एक क्रिया को सुभे सवेरे तितली की भांती भोत बढ़िया जैसे मस्ती कर रहे हो करिए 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 भोत अच्छा प्रभाव थाई के उपर पाउं के जोडों पर रीड की गोटियों पर धीरे धीरे आएंगे वाप पेस हलका विश्राम ले लें समन्ने स्वास बढमासर लगाएंगे दोनों पाउं मिलाएं दाइन टांग मोड़कर नाभी के निकट बाइं और इस्थित करें बाइन टांग मोडगकर नाभी के दाइं और विश्थित करें जिनसे पदमासन ना लगे अपनी स्विधा के साब से बैठिए धोनों हाथ यानमुद्रा में उन्हें एक बार रीड गर्दन सीधी हो जाए आखें कुमलता से बंद गहरे लंबे स्वासों का भ्यास करेंगे मुश्कुराते भे करेंगे हरे एक स्वास को देखते भे करेंगे कुछ ही पल में आप महसूस करेंगे कि मन हमारा शांत हो रहा है बड़े भागे शांत है इशाली है हम सब दिन की सुरुवात योग से करने जा रहे हैं सामुई की योग साधना से करने जा रहे हैं आज हमारी स्पेशल क्लास है 15 मिनट एक्ष्टा भी चलेगी लगातार आपका साथ चाहिए पूरे परिवार का साथ चाहिए तीन बार परहो का नाम लेंगे एक बार गायत्री महा मंत्र भरेंगे गहरा लंबा स्वास अमुटन बार आपका साथ अमुटन बार नामुटन बार आपका साथ चाहिए पर आपका साथ चाहिए दूर्वारेंगााए नीयम भर्गोदे वश्यधी मही धीयो यो ना पर्चो धयार ये प्राहन पवितर्ता और आनंद के देने वाले प्रफु आप सरवग्य और सकल जगत के उत्पाद हैं हम आपके उसुत्तम पाप विनासक वे ज्ञान सवरूप तेज का ध्यान करते हैं जो हमारी भुधियों में परकासित रहता है आप सदैव हमारी भुधियों में परकासित रहें और हमें सत्कर्मों की और प्रेरित करते रहें दीरे से पदमासन को खोलिए दोनों पाउं को सीधा कर दीजिए हलका विस्राम लेंगे समान्य स्वास आईए थोड़ी सिक्वेंस चेंज करते हैं सबसे पहले हम कोन आसन का अभ्यास करेंगे कोन आसन में थोड़ा सा बदलाव करेंगे अगर आप कर पाएंगे तो उस परकार से नहीं तो जैसे हम करते हैं वैसे करेंगे उसी परकार दोनों पाउं को सामने की औरताने दोनों हाथ कमर के पीछे अब इसमें हाथ की जो उंगलियां हैं बाहर की और होती हैं आज कोसिस करेंगे हाथ की उंगलियां अंदर की साइड हो जाएं हिप्स की साइड हो जाएं बस केवल इतना सा बदलाव करना है बाकी जैसे हम करते थे वैसे ही करना है अब स्वास भरते हुए तीन से चार बार जैसे उठक बैठक करते हैं ऐसे आपने धीरे धीरे हिप्स को उठाना है, शरीर को सीधा कर देना है उठाईए जी पंजो को तानिये और अब धीरे धीरे आसन के निकट लेकर आएं फिर से उपर उठाएं जो आसन पर रखना चाहें, शरीर को आसन पर रखकर करें, तीन से चार बार करें वहरी गुड़ बिटा, भोध बढ़िया गर्दन अपनी स्विधा के इसाब से अंतिम इस्थिती में अब की बार रुख जाए पून इस्थिती में रुख जाएं समन्ने स्वास में रुख जाएं, भोध बढ़िया ये देखिए, थोड़ा सा हमने वैरियेशन किया, कितनी सुंदर साधना उंगलिया आपकी बार हमारी एडियों की साइड में है हाथ के उंगलिया, भोध बढ़िया भोध ही बढ़िया इस्थिती है मिलकुल धीरे धीरे आएंगे वापेश, आराम आराम से उन्हें एक बार थोड़ा सा विस्त्राम ले लें इस एवस्त्रा में समन्ने स्वास मिलकुल रिलाइक्स पश्चिमोतान आसन करेंगे जी जितनी हमारी छमता हो केवल उतना ही करना है जबरदस्ती नहीं करने दोनों पाउं मिले रहेंगे दोनों हाथों को सामने की ओर लेकर जाएं कंदे की सीदमे और लेकर जाएं आकास की ओर भरेंगे एक बार गहरा स्वास, थोड़ा कमर को विस्तार देंगे और स्वास छोड़ते हुए कमर के निचले भाग से आगे जुकेंगे धीरे धीरे जुकेंगे और अगर आप अपने अंगूठे को पाओं के पकड़ पाएं तो पकड़ लें अथ्वा अपने पंजे को पकड़ लें जितना संबह हो सके बिना किसी तनाव के और कोसिस करें रहो उतने में ही आनंद के नुभूती हो समन्य स्वास लेते रहें एक बार अपनी एडियों को पकड़ लें कोहनियों को वियासन पर लगा दें और धीरे से और कोसिस करें कि मेरा माथा और निकड़ जाए समन्य स्वास रुकें जी रुकें स्वास भरते हुए धीरे धीरे आएंगे वापिस भुजाओं को तांते हुए आएंगे साइड से भुजाओं को नीचे कर दें रिलैक्स इसी वस्था में थोड़ा अपने पाउं को शेक करें हलका हलका इस परकार से जैसे शेकिंग करते हैं थोड़ा रिलैक्स होगा जल्दी से हलके हलके अपने घुटने उठाएं पंजो को भी थोड़ा धिला धिला छोड़ दें जैसे कमपन सा उत्ता है इस परकार से करिए करिए हलका हलका आएंगे वापेश समान्य स्वास पदमासन लगाएंगे एक बार फिर से या अपने जैसे आप सुखासन में बैठते हैं ऐसे बैठेंगे थोड़ा हम सिक्वेंस चेंज कर रहे हैं थोड़ी नई चीज करवाने का प्रियास कर रहे हैं अबकी बार दोनों हाथ अपने घुटनों पर रखेंगे और अब हम अपने कमर से आगे के और जुकेंगे धीरे धीरे और जैसे गोल-गोल अपने पूरे कटी भाग को कोशिस करिए जितना घेरा बड़ा बने जितना माथा या नासिका आसम के निकट आपाएं करिये जी कि तीन से चारा वर्ति करेंगे और स्वास के साथ जोड़ेंगे सामने से जब हम पिछे की और जाएं साइड से तो स्वास भरते हुए जब वापिस आएं सरकल को पूरा करते हुए तो स्वास छोड़ते हुए अब इसी परकार विप्रीद दिसा में भी करेंगे चार से पाथ सरकल करिए जी हाथ की स्थिती अगर आपको कुछ और बदलनी हो तो बदल सकते हैं करिए जी करिए पूरे मुट्सा के साथ करिए मुस्कुराते वे करिए कुछ नया कर रहे हैं हम कोसिस करिए जी थीरे थीरे आवर्ती को पूरा करते हुए वापिस आ जाएं समन्य स्वास मुस्कुराते रहें इसी अवस्था में आए इसी अवस्था में बैठकर भस्तरी का प्रानयाम करेंगे दोनों हाथ अपने मुठ़्ी बनाकर कंदे के निकट कोहनिया सरीर के साथ कोहनिया सरीर के साथ और अब स्वास भरते वे आथों को उपड़ लेकर जाएंगे खोलेंगे और स्वास छोड़ते वे फिर नीचे लेकर आएंगे मुठ़्ी बनाएंगे करेंजी करिये जी कोहनी हमारी स्थिधी होनी चीए करिये जी करिये वापिस आएंगे थोड़ा विश्राम लेंगे बिलकुल रिलाक्स हाथों की स्थिती अपनी स्विधा के साब से घिला छोड़ दें एक इसका सैट ओर करेंगे इसी प्रकार से पुने एक बार हाथ की स्थिती बनाएं मुठ़्ी बनाकर कंदे के निकट कोहनिया स्रीर के साथ फिर से एक बार लेकर जाएंगे उपपर स्वास बढ़ते हुए फिर वापिस करिये जी वेरी गुड भोध बढ़िया अपने स्वासों के साथ जुड़ें करिये करिये चेहरे पर तनाव नहीं आए जी भोध बढ़िया कर रहे हैं भोध अच्छा कर रहे हैं जी धीरे धीरे आएंगे वापिस पुने एक बार भी स्राम ले लें पाउं को सिधा कर दें रिलैक्स समन्ने स्वास मुस्कुराते रहिए चलिए जी एक बार अपने थेलियों पर घुटनों पर आ जाएंगे जैसे डोग का पोस्चर होता है टेबल का पोस्चर होता है इस परकार से आ जाएंगे जी बहुत बढ़िया यह आसन भी हमने एक बार पहले भी कराया था तो आज फिर करेंगे लेकिन अपने चमता के इसाब से करेंगे सबसे पहले इसके अंदर हम अपने राइट पाम को उपर उठाएंगे और गरधन को भी उपर लेकर जाएंगे लेकर जायेंगे जी गरधन को दोणों कमर निचे की और जाएगी और अब की बार अपने घुटने को लेकर आएंगे माथे के निकट गर्दन मोडेंगे थोड़ा कमर उठेगी हमारी और फिर पीछे लेकर जाएंगे करिये जी पाथ से साथ बार जैसे पवन मुक्तासन करते हैं उस परकार से हमारा माथा और घुटना टच करे फिर पाउं सिधा हो जाए आकास की ओर जाए पंजा गर्दन भी उपर जाए माथा आकास की ओर वेरी गुट बहुत बढ़िया कर रहे हो आवर्ति को पूरा करके वापिस आएंगे इसी पोस्चर में थोड़ा सा अपने आपको समानने करेंगे रिलेक्स करेंगे अब समझ में आ गया तो आख बंद करके करेंगे नए आसन है नहीं समझ में आए जरूर आपको आख खोलने चीए देखना चीए चलिए जी दूसरी दिशा से लेफ्ट पाउं को उठाएं गर्दन भी उठाएं कमर को नीचे की ओर फिर से नीचे लेकर आएं कमर उपार माथा गुटने के पास चलिए जी करते जाएं अपनी चमता के इसाब से हथेली पूरी तरह जमी हुई बहुत बढ़िया कर रहे हो थीरे थीरे आएंगे वापेस यहिस पर वजरासन में बैठ जाएंगे और एक चाइल्ड पोस्चर बनाएंगे अपने घुटने मिलाकर माथा करें जमीन के पास और हाथ करें अपने दोनों पाउं के पास और हाथों को रिलेक्स छोड़ें बिलकुल एकदम रिलेक्स छोड़ कर जैसे बच्चे की तरह मैसूस करें बिलकुल रिलेक्स अन्य स्वास शष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष रिलेक्स हैं बच्चे की तरह बिलकुल रिलेक्स हो जाएं अपने आपको सुरक्षित महसूस करें आनंदित महसूस करें अब यहीं से अपने दोनों हाथों को आगे लेंगे जैसे सूर्य नमस्कार में परवत आसन से अगले वाली स्थिति में जाते हैं पूरे स्रीर का वजन अपने पंजे पर हथेलियों पर लेकर आएं पाउं को पिछे ले जाएं गुटनों को उठा दें पूरा पैरलल आ जाएगा जैसे कोन आसन में हमारा स्रीर आया था इस परकार से वेरी गुड और यहीं से अब आ जाएंगे भुजंग आसन की स्थिति में जैसे सूर्य नमस्कार में हम करते हैं आत्मी स्थिति पंजों को लिटा दीजिए गर्दन को पीछे ले कर जाएं भोत बढ़िया भोत बढ़िया कंदों को भी पीछे ले कर जाएं करिए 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 वैरी गोड भी बढ़िया अब यहीं से परवत आसन पर आ जाएंगे जैसे अम सूर्य नमस्कार में करते हैं एड़ी आसन पर दोनों पंजे मिले हुए गुटने सिधे एडी आसन पर ठुड़ी कंट करें पाच उंगलिया मिली हुई अब अपने राइट पाम को दोनों थेलियों के बीच में लेकर आए अब पीछे अपने गुटने को आसन पर लगा दें फिर कुछ नया वैरियेशन करेंगे अपने दोनों हाथों को सामने पर्णा मुद्रा में बनाये जैसे विर भदरासन करते हैं अब अपने दोनों हाथों को उपर लेकर जाएं और पीछे लेकर जाएं प्रैसर है आगे पंजे पर पीछे गुटने का सहरा लेलेजी वेरि गुड बोड़ीया माथा कास की और देख लें अगर समझ में ना आए तो वेरी गुड भोत बढ़ी आप भोत अच्छा कर रहे हैं थीरे थीरे आएंगे वाप पेस दोनों हाथ पुने एक बार आएंगे अपने घुटने के पास समझने स्वास एक बार यही पर अपने पाउं को फिर से पीछे लेकर जाएं फिर से एक बार परवत आशन की स्थिति पुने एक बार पैलर आजाएं पूरा स्रीर पैलर लेकर आएं फिल से एक बार तिरियक बोजन्गासन की स्किती में अपनी थाई नीचे गर्दन करें करिये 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 बहुत बड़िया भोद बड़िया उतने मिलाकर रखे पाउं की एड्या मिलाकर कर रहे हैं को सिस करें को सिस करें कमर के उपपर प्रभाव आने दें चेहरे पर लगातार प्रसंता बनाए फिर से एक बार परवत के आज परवताकार इस्थिति में जाएंगे बिना उटने का सारा लिए पुने ठुड़ी कंटकुम में एडी आसन पर लेफ्ट पाउं को आगे लेकर आएंगे लेकर आईए जी लेफ्ट पाउं को अब अपने राइट पाउं के घुटने को आसन पर रखें सारा ले उसका दोनों हाथ सामने और लेकर जाएंगे फिर से वीर्वध्रासन की स्थिति में करिये चींद पिछे ले कर जाएंगे आगे पंजे पर वजन का मर जूतली पिछे जास्के ले कर जाएं करिए करिए कोसिस करिए जी कि भूद बढ़ी आप वोथ ही अच्छा कर रहे हो छब किरिया हैं हम कुछ नई कराने की को पुर्सिस कर रहे हैं और कितना अच्छा प्रियल का परदर्शन आप भी करिए जी थीरे थीरे आएंगे वापेस उन्हें एक बार हाथ दोनों थेलियों के मध्य में पीछे बार घुटने को उठाएं पीछे वाले पाउं को सुर्य नमस्वाकार वाली स्थिति में आएंगे और अब दूसरा पाउं भी आगे लेकर आएंगे बुजाएं कान के साथ माथा घुटने के निकट और स्वास भरते हुए आजाएंगे ताडासन में लेकर जाएं लेकर जाएं कंदों का दबाव थोड़ा पीछे बनाएं है रिलैक्स शामाने स्वास मुस्कुराते रहें थोड़ा सा अपने हाथों को खोलिए बंकरियेश थोड़ा पाउं को खोलिए बंकरिये और करिये जी करिये कि भुद बढ़िया और कि सभी अपनी चम्ता को ध्यान में रखकर करेंगे कहीं पर भी समझ में आए आग खोलेंगे विस्त्राम की जरुत हो तो विस्त्राम लेंगे चलिए जी वापिस आ जाएं दोनों हाथ सरीर के साथ दोनों पाउं में एक दो इंच का फासला अब अपने राइट हैंड को धीरे धीरे उठाएंगे और आकास की ओर लेकर जाएंगे हथेली का रुख कान के ओ रहेगा और अब अपनी गरदन को राइट सैड में बोड़ेंगे और उपर हाथ को देखेंगे बाया हाथ सरीर के साथ देखिए देखिए अपने हथेली को अंगुठे को हाथ के धीरे धीरे गरदन मध्य में तानते वे भुजा वापिस अब बाई बुजा को लेकर जाएंगे आकास की ओर गर्दन को गुमाएंगे लेट साइड में देखिए अपनी बुजा को कोहनी सीधी रहे कोशिस कीजिए कोशिस कीजिए धीरे धीरे आएंगे वापेस स्वास समन्य पाओं में स्विधा जनक दूरी रिलाक्स अब दोनों हाथों को सामने तानकते हुए प्रणामुद्रा में लेकर आएं कंदे की सीध में मिलाएं दोनों थेलियों को थेलियों के स्पर्स को मैसूस करें और स्वास भरते हुए दोनों बुजाओं को खोलिए धीरे धीरे खोलिए 180 डिग्री पर खोलिए और अब अपने कंदों का द्वाव पीछे बनाएं कलाई को सीधा रखते हुए कमर को मोडें गर्दन को भी मोडें माथा कास की और हाथों को लटकने ना दे जी बस थोड़ा हो चाहे जादा हो भोत बड़ीया इस्थिति है बिटा भोत ही अच्छा कर रहे हो करिए करिए रुकिए रुकिए थीरे थीरे आएंगे वापेस सामने बुझाओं को लेकर आएं और दोनों बुझाओं नीचे ले लें रिलाक्स विस्राम की स्थिति समन्य स्वास की स्थिति चलिए जी सूर्य नमस्कार का भ्यास करेंगे जल्दी जल्दी करेंगे आशन के अगले इस्थे पर आ जाएं एड़ी मिला लें पंजों को खोलें सब्दों पर चलेंगे सूर्य नमस्कार जब हम करेंगे तो जबर्दस्ती बिल्कुल भी ना करें जी, दोनों हाथ प्रणामुद्रा में मुश्कुराते हुए भवान सूर्य का ध्यान करेंगे ओमित्राई नमहाँ दूसरी स्थिती तानी आकास की ओर थोड़ा सा पीछे की ओर अपने कंदों का प्रैसर आर्क मनाएंगे स्वास छोड़ते हुए कमर से आगे जुकें घुटना ना मुड़े माथा घुटने के पास जाए उंगलियां पंजों के पास जाए अगली स्थिती राइट पाउं पीछे घरदन उपर लेफ पाउं भी पीछे परवत के समान एडी आसन पर ठुड़ी कंट कुब में वी शेप पैरलल आ जाएं अश्टांग परणाम के स्थिती आठ हंग धरती मा को सपर्स करें माधरा की गोद में विशेश आनंद की नभूती हथेलियों पर दबाव बनाएंगे आगे से धर को उठाएंगे पुने एक बार तिरियक भुजंगासन प्रास की और स्वास भरते हुए इस्थिती रिपीट करेंगे परवत के समान इस्थिती वी शेप हर इस्थिती को बढ़िया करें जी पून इस्थिती पे जरूर पहुचें राइट पाउंग को आगे लिकर आएं कमर को नीचे की और दबाएं माथा आकास की और दूसरी टांक भी आगे गुटने सीधे स्वास भरते हुए पुने एक बार ताड़ासन की इस्थिती लेकर जाएं पिछे से पिछे स्वास छोड़ते हुए नमन मुद्रा ओम रवे नमहां स्वास भरते हुए पुने एक बार बुजाएं आकास की और थोड़ा सा पिछे प्रेसर बनाएंगे कोशिस करेंगे स्वास छोड़ते हुए तीसरी स्थिती कमर का उप्योग करें पिछली बार से ज्यादा प्रियास हो आखें बंध हो लगातार प्रसंता हो लेफ्ट पाउं को पिछे लेकर जाएं दोनों थेलिया पंजे के पास पंद्रा उंगलिया एक लाइन में पिछे घुटना आसन को सपरस ना करें गर्दन पिछे लेकर जाएं दूसरी टांग भी पिछे एडी को आसन पर लगाईए ना भी कोड़िये धर को अंदर से अंदर लेकर जाएए लेफ्ट पाउं यहीं से पैडल आएंगे अश्टांक प्रणाम में आएंगे धीरे से अपने आठंग धरती मा को सपरस देंगे भूत ही आनंदाय किस्तिती है स्वास भर्पेवे आरी से उठाएंगे धर को वेरी गुड़ पीछे से भी धर को उठा देया फिर से परवत के समान इस्तिती लेफ्ट पाउं को आगे लेकर आएं करिये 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 भूत बढ़िया कर रहें जी आप सब लोग आज कुछ हमने नई किरियाएं भी की कैसा आपको लगा उसके बारे में जरूर कमेंट्स कीजिए जब हमारी क्लास खत्म हो जाए उसके बाद दूसरी टांग भी आगे एड़ी को मिलाईए पंजो को खोलिए माथा फिर से गुटने के पास हथेलिया फिर से जमीन के आसन के पास स्वास भरते हुए कमर को धीरे धीरे सीधा करें करिये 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 स्वास छोड़ते हुए पना मुद्रा दोनों हाथ नीचे सवासन में लेट जाएं दोनों पाउं को बिल्कुल रिलेक्स होड़ दें अब दोनों हाथों को सरीर से थोड़ा सा अलग कर दें मन की आखों से पूरे सरीर एक बार मांसी कवलोकन करें कितने भग्यशाली हैं हम सब लगा अतार हम योग साधना कर रहे हैं जब से ये कुरोना का पीरियड स्टार्ट हुआ है घर बैठे कर रहे हैं पूरे परिवार के साथ किजिए इस्वर का धन्यवाद अपने गुरुजनों का धन्यवाद माता पिता का धन्यवाद कर दो कर दो कर दो कर दो यहीं से एड़ी पंजे मिलाएं दाई करवट लेकर पेट के बला जाएंगे जी अब पेट के बला जाएए कुछ पेट के आसन करेंगे हम जो भी आसन करें अपनी छमता को ध्यान में रखकर करेंगे जी जवर्दस्ति विल्कुल भी ना करें दोनों हाथ एक बार सरीर के साथ सबसे पहले हम करते हैं सलब आसन दोनों थेलियां अपनी जनाओं के निचे लेलें ठुड़ी को आसन पर लगा दें पंजों को लिटा दें सब्दों पर चलने का प्रियास करेंगे लेकिन चमता को जरूर में ध्यान में रखेंगे स्वास भरते हुए दोनों पाउं धीरे धीरे उपर उठाएं बिना गुतना मोडे उठाएं करें जी करें भोध बढ़िया समन्य स्वास में रुकें आख बंग करके रुकें और भाव को महसूस करें बहुत बढ़िया बिटा लगातार देखिए अप्रियल की थाई हवा में है हर किरिया को एंजोई कीजिए धीरे धीरे अराम से वापिस लेकर आएंगे सिथिलासन एक बार तीसरी सिथि अपने दोनों अथेलियां अपने ठुड़ी के पास रखें और फिर अपनी गर्दन को दाएं या बाएं अपनी स्विधा के इसाब से अपनी अथेली के उपर र कि एंडे रिलैक्स मैसूस करें ले तुड़ी को फिर से एक बार आसन पर लगाएं दोनों हाथ सरीर के साथ जो हम मकर आसन करते हैं आज हम अपनी कोहनियों के बल नहीं उठेंगे बस यहीं से अपने दोनों पाऊं को अपने हिप से लगाईए फिर वापिस लेकर जाएए दोनों पाव एक साथ करिये जी आठेली का अरुखाकाश की ओर ठुड़ी आसन पर करिये जी करिये very good very good भोत बढ़िया करते जाएक करते जाएक करेंगे जी करेंगे भोत बढ़िया करते जाएक धीरे धीरे आएंगे वाप्पेस एक बार फिर से तीसरी द्रहका सिथिलासन अपनी दोनों थेलियां ठुटी के निकट गर्दन को दाएं या बाएं सुईदा के इसाब से बिल्कुल रिलेक्स करें पंजो को भी धिला छोड़ें धनूर आशन का भ्यास करेंगे पुने एक बार अपनी ठुटी लगाएं अपकी बार आशन पर माथा लगाने में कई बार गवराट उपती है दोनों हाथ सरीर के साथ दोनों पाउं को इकठा मोड़ें दोनों हाथों से टकनों को पकड़ें जिन से टकने पकड़ में आएं पंजों को पकड़ें स्वास भरते हुए आगे से धर उठाएं चैश्ट उठाएं गर्दन उठाएं और स्वास छोड़ते हुए पीछे से पाउं को उठाएं और समान्य स्वास में रुकें एडियों को जितना संभव हो सके हिप से दूर करें गुटनों को जितना संभव हो सके पास में करें दोनों पाउं के भोत बढ़िया वेटा भोत ही अच्छा देखें लगा थार कितने खुस होकर हरे किरिया का भ्यास रुकिए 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 भोत बढ़िया भोत ही अच्छी साधना कर रहें आप लोग थीरे थीरे आएंगे वापेस राइट करवट लेंगे पीट के बला जाएंगे समाने स्वास में अपने आपको एकदम रिलेक्स करें पहले कि अच्छी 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 मरकट आसन का भ्यास करेंगे इसमें इसका मैंने पढ़ा था नट राज पोस्चर है ये हमने पहले भी करवाया है दोनों पाउं मिलाएंगे अपने दोनों हाथ को दाएंबाएं फिलाएंगे राइट पाउं को मोड़कर पंजे को गुटने के उपर रख देंगे लेट पाउं के एडी आपकी जंगा पर होगी पंजा आपका गुटने से आगे होगा जैसे हम खड़े होते हैं ऐसे रखेंगे और अब अपने गुटने को बुड़े वे गुटने को लेकर जाएं लेट साइड में और लेफ्ट हैंड से उसको दबालें लेफ्ट हैंड से दबालें और गर्दन को लेकर जाएं राइट साइड में लेफ्ट पाउं का पंजात तना हुआ, लेफ्ट पाउं का घुटना सीधा समान्य स्वास में रुकें कोशिस कीजिए जो मुड़े वे पाउं का घुटना लगातार आसन को सपर्स करें इसलिए आपको लेफ्ट हैंड का, लेफ्ट अथेली का सहरा लेना है दबाना है उसको गर्दन को भी यह था संभव राइट सैड में घुमाईए बहुत बड़ी है बेटा, बहुत ही अच्छी साधना करके दिखा रहे हुआ आप सबसे अच्छी बात मेरे को लगती है जो भी बच्चे आते हैं, हर एक किरिया को एंजोई करते हैं खुस होके करते हैं थीरे थीरे आएंगे मध्य में पाउं को सीधा करेंगे समान्य होंगे और इसी किरिया को करेंगे दूसरी ओर से लेट पाउं को मोड़िए पंजे की स्थिती ठीक से बनाएंगे उटने पर दबाएंगे स्वास भरते वे लेकर जाएं दूसरी ओर राइट हैंड से अपकी बाद भुटने को दबाएंगे गरदन लेट साइड में जाएगी लेट हैंड आपका खिचा रहेगा मरकाट आसन में जैसे हम करते हैं उन्हें बिना किसी तनाव के रुकें पूर्ण इस्थिती में इस्वर का ध्यान करें बहुत बढ़िया समझ में नाये जुरूर देखें कोसिस करें लगातार पूरी देर मेरा घुटना आसन को सपर्स करें धीरे धीरे आएंगे वापेस समाने हो जाएं पाउं को सिधा करें चलिए जी एक और नया आसन करेंगे भोती छोटी छोटी करियाएं हैं लगबग हम ये सारी करियाएं एक्जेक्टली नहीं कर रहें लेकिन हमारी सब की छमता है सब को समझ बे आ रहा है दोनों हाथ अपने सर के नीचे रखें आपस में इंटरलोग कर लें क्लैंप करके दोनों पाउं के पंजों को मिलाएं अब जैसे हम पाउन मुक्तासन करते हैं अपने राइट पाउं को मोड़िए गुटने से और लेफ्ट पाउं को भी मोड़िए गुटने को लेकर आएंगे चेस्ट के निकाट पंजे को तान के रखेंगे अब अपने एक पाउं को सीधा कर दें और उसी साइड की जिस पाउं को सीधा किया है उसकी कोहनी को उठाएंगे गर्दन को हलका उठाके घुटने से लगाएंगे दूसरी साइड के और फिर उसके बाद इसी परकार left right करते जाएंगे करते जाएए जी देख ले अगर समझ में नहीं आए left hand की कोहनी आपकी right पाउं के घुटने को टच करेगी करते जाएए और इसी कार left और right में करते जाएए दूसरी side का पाउं आपका सीधा हैगा करिए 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 बहुत बढ़िया very good विटब भोँत अच्छा लग रहा है भोँत ही अच्छी स्थिती भोँत अच्छा प्रभाव आ रहा है खुसो कर करें नई करिया को very good भोँत अच्छा धीरे धीरे आएएँगे वापेस हलका विश्राम ले ले हाथों को वापिस निकाल समान्य स्वास एकदम रिलेक्स हो जाएं बिल्कुल रिलेक्स कल हमने एक नया आसन कराया था आज उसी आसन को फिर करेंगे हम मतश्य आसन की स्थिती है पाउं की स्थिती यही रहेगी अपने दोनों थेलियों को अपने हिप्स के नीचे रखेंगे हथेली कारुप पर्थवी की ओर करेंगे पाउं को मिला लीजिए पंजों को तान दीजिए गुटने को मिला लीजिए अब अपने धीरे से अपने गर्दन को कंदो को उठाएंगे कोहनी के उपपर आ जाएंगे थोड़ा सा कोहनी का सारा लेकर इस प्रकार के स्थिति बन जाएगी थोड़ा और उठाइए अपने सरीर को वेरिगोड और अब अपनी गर्दन को पीछे की और मोडेंगे धीरे धीरे मोडेंगे और धीरे से अपने माथे को अपनी स्विधा के हिसाब से लगा देंगे कि कमर आपकी पूरी की पूरी मुड़ जाएगी जितना संभव हो सके माथ अपना सर अपने लगाना है कोसिस करेंगे कि हमारे माथे वाली साइड का हिस्सा जो है वो आसन के पास में आए कोशिस करनी है जी जबर्दस्ति नहीं करनी हमने बिल्कुल भी पाउं को सीधा रखना है हथेलियां आपकी हिप्स के नीचे ही रहेंगी समन्ने स्वास में रुकें बहुत बढ़ी आविटा बहुत ही अच्छी स्थिती है इतना बढ़ी आप नए आसनों को करके दिखाते हो बहुत ही आनद आता है समन्ने स्वास में रुकिए अब धीरे धीरे बिल्कुल आराम से बिना जटका दिए अपनी गर्दन को सीधा कर दें हाथों को बहार ले लें और रिलेक्स हो जाए समन्ने स्वास अब आज कांतिम आसन करेंगे फिर उसके बाद आज प्रानयाम और ध्यान पे हम थोड़ा समय ज़्यादा लगाएंगे 15 मिनिट हमारे पास एक्ष्ट्रा है आज दोनों पाउं को इकठा मोड़े जैसे सेतु बंद आसन करते हैं उस परकार से अपने दोनों पाउं को इकठा मोड़िये लेक शरीर के निकट लेकर आएं हाथ आपके शरीर के साथ ही रहेंगे अपने टकनों को पकड़ना नहीं आपने हथेली का रुख पर्थ्वी के हो रहेगा हथेलियों पर वजन डालते हुए अब तीन से चार बार अपने हिप्स को लिफ्ट करें करिए कमर को लिफ्ट करें उपर फिर निचे करिए जीस परकार करिए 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 लिफ्ट करना आपने हैं जितना हो सके चेस्ट को भी लिफ्ट करना है से तु बन्दास अस्थिती लेकिन आपने रुखना नहीं है करिए भोध बढ़िया और अंतिम आवरती के अंदर आप रुख जाएंगे पूर्ण स्थिती में हथेली का सहरा आप लेते रहे और कोशिस करें कि मेरी चेश्ट भी अब की बार जादा से जादा उठे ठुड़ी मेरी सवते ही कंटकुम में लगे चेहरे पर मेरे लगातार प्रसंता रहे नहीं नहीं मैंने क्रियाएं की है इस्वर का धन्यवाद करें बहुत बढ़िया करिए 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 रुकिए रुकिए बहुत बढ़िया आज का आखरी आसन है थीरे थीरे आएंगे अराम अराम से वापेस पाउं को सीधा कर दें सवासा अखेली का रुखा कास की ओर हो उंगलियों को ढिला छोड़ दें पाउं में स्विधा जनक दूरी बना ले मुस्काते हुए पूरे स्रीर को निहारिए एक एक अंग की खुसी को देखिए जैसे बच्चों को हम कहीं भार लेकर जाएं और उनकी पसंद का कोई गेम कोई वो मस्ती करें कितने खुस होते हैं कितना अच्छा लगता है उनको देख कर ऐसे ही आप महसूस कीजिए कि शरीर का एक एक अंग आपका खुसी से चहकरा है बहुत परफुलित है आनंदित है इस वर से बस लातना परति दिन इस योग गंगा में हम रुप लगाएं एक मिनिट भी हमारी साधना कम ना हो कुछ नया हम करें और जो भी हम सीख रहे हैं उसको अपने आस पास में बाटें अपने मित्रों को अपने सगे सम्मन्दियों को अपने कलिक्स को भी योग से जोडने का प्रियास करें केवल हम अगर स्वस्थ हों लेकिन आस पास हमारे लोग बिमार हों परिशान हों तो हम खुश रही नहीं सकते तो हमने कोशिस करनी है कि हमारी स्राउंडिंग में सब लोग योग से जुड़ें कल फिर जुड़ेंगे समय से जुड़ेंगे इस वर को धन्यवाद करते हुए एड़ी पंजे मिलाएं राइट साइड में करवट लें और उट करके बैठ जाएं पदमासन लगा लें सुखासन लगा लें जैसे आपको कमफट लगे वैसे बैठ जाएं समन्य स्वास आईए एक बार मस्ती भरी हसी चलिए जी सब एक साथ परिवार के साथ मिलकर हसेंगे हस्ते याई हाँ अंति मावर्ती हाँ शाथ अब आखें बंद करके बैठ जाएं, कोशिस करें कि कमर और गरदन मेरी सीधी रहे, जो पदमासन में बैठना चाहें, जितनी देर बैठना चाहें, बैठें, बीच में आप इस्तिती को चेंज कर सकते हैं, लेकिन कोशिस करें कि अब आखें हमारी बंद ही रहे, कुछ पल के लिए अपने स्वास्म पर घ्यान को गिंद्रित करें, बिल्कुल अपने आपको समाने करें, सभी का चेहरा खिला हुआ है, सभी के चेहरे पर मंद मंद मुस्कान होद ही अच्छी लग रही है, हमेशा की भांती शुरुवात करेंगे भस्ति का प्रानयाम से, चारो चर्ण करेंगे, प्रानयाम पर ज्यादा समय देंगे आज हम, लेकिन चमता को ध्यान में रखकर करेंगे, दोनों हाथ आपके घुटने पर जमा लीजिए, सरीर ना हिले, सरीर आपका बिल्कुल तयार है जी, बहुत सुंदर आसन किये हैं आपने आज़े, दाए हाथ की प्रानयाम अंगुठे को रखेंगे दाई नासिका पर, अनामिका को रखेंगे बाई नासिका पर, मूल बंद लगाकर करेंगे इस क्रिया को, दाई और से स्वास को भरें, दाई और से छोड़ें, शक्ति लगाएं दोनों क्रियाओं में, करें जी, क्षिर करेंगे अधिक अधिक स्वास भढ़ लीजिए, दोनों आसिकाएं बंद कर लीजिए, आंत्रिक कुम्बक में रुख जाएं, मूल बंग लगा कर रुख जाएं जब लगे, नहीं रुखा जा रहा, अनामिका को हटाएंगे, धीरे धीरे स्वास को भार निकालेंगे समन्ने स्वास जब हम बस्तिरी का प्रानयाम के चर्णों को पूरा करते हैं, जैसे अब पहला चर्ण पूरा हुआ तो बहुत ही विशेश इस्थिती बनती है, विशेश अनुभूती होती है इसी को आप आनद लीजिए इसका आईए, दूसरी और से खरेंगे, दूसरा चर्ण, फिर से प्रानयाम मुद्रा, चेहरे पर बिल्कुल तराव ना आएजी, बहुत जादा शक्ति लगाएंगे, तो चेहरे की आकर्ती बिगडेगे सब कुछ वैसे ही करना है, लेकिन दूसरी दिसा से, बाई और से स्वास भरें, बाई और से ही छोड़ें, प्रारम करें अधिक आदिक स्वास को भह लीजिए लेप्ट साइड से, दोनों नासिकाएं बंद, रुकिये, रुकिये, आंत्री कुम्बग में रुकिये, मूल बंद लगाकर, रुकिये, नहीं रुका जाए, अंगुठे को अठाकर, धीरे धीरे स्वास को भार करें, पूने हाथ नीचे, पूने अपनी मना इस्तिती को देखें, पूरा सरीर पर फुलित है, इम्मिनिटी भड़ रही हमारी, हमारे फेफड़े सक्षम बन रहे हैं, हिर्दे हमारा बिल्कुल स्वस्थ हो रहा है, चेहरे पर चमक आ रही है, ओ जा रहा है, आजए इसका तीसरा चंड करेंगे, पूरे मन से करेंगे, बंद आखों में करेंगे, फिर से दाए हाथ की प्रानया मुग्रा, बाया हाथ गुटने पर जमा हुआ, अंगुठा दाई नासिका पर, अनामिका बाई नासिका पर, रीड गर्दन सीधी, अंगुठे को अटाएंगे, राइट साइड से स्वास को भरेंगे, अनामिकास्त अटाकर स्वास को छोड़ेंगे भरने में भी शक्ती छोड़ने में भी शक्ती अब लेट से स्वास को भरेंगे राइट से छोड़ेंगे करिए जी अनुलोम विलोम की भांती लेकिन इसमें आपने स्वास के भरने में भी शक्ती लगानी है छोड़ में भी शक्ति लगाने मूल बंद लगाकर करें जी करिए करें जी हो, बंद लगा है। कि राइट साइड से स्वास को भर लीजिए और स्वास को रोग लीजिए आंत्रिक कुम्बग में दोनों ना सिकाएं बन जब ना रुका जाए धीरे धीरे लेप्ट साइड से स्वास को भार निकाले समान्य स्वास पुने हाथ उठने पर बिना हिले डुले देखें सुंदर प्रभाव को करेंगे दोनों हाथ अपकी बार घुटने पर रहेंगे रीड गर्दन सीधी रहेगी चेहरे पर खुसी रहेगी अब दोनों नासिकाओं से स्वास भरेंगे दोनों से छोड़ेंगे प्रारम करें भरने भी शक्ति छोड़ने भी शक्ति मूल बंद लगा कर करेंगे यजब ग्रार ओड़ेंगे गर मने जाना लागे लिए वड़ेंगे बंद प्राओं रार पर मैंगे खुसी यजाख़ेंगे उन्याओगे बंद एंड़ने जाख़ेंगे दोनों हां थाएंग झाल झाल एक बार में अधिकादिक स्वास भर लीजिए आंतिक कुम्बग में रुख जाएं मूल बंग लगाकर रुख जाएं जब ना रुका जाए धीरे धीरे स्वास को भार निकालेंगे और भायक कुम्बग में भी रुखेंगे फिर से मूल बंग मूल बंग खुलते हुए शान बिना हिले डुले इसी स्थिती में कुछ पल के लिए जुड़े अपने स्रीर के साथ जुड़े उस परमपिता प्रमिश्वर के साथ समान्य स्वास स्रीर में गुर्जया को महसूस करें मुस्कुराते रहें इसे इस नूखोतियां होते हुई उज्जयी प्रानयाम का भ्यास करेंगे दोनों हाथ आप अपनी स्विदा के साथ से रखें या ज्यान मुद्रा में रखें इसके अंदर हमने हलका सा अपनी ठोड़ी को थोड़ा सा नीची के और करके गले की मास पीश्यों को हलका सा सिकोड़ना है मूल बंद लगा कर करेंगे जीवा को लगा लेंगे तालू के साथ जीवा को मोड़कर तालू के साथ लगाएंगे और अपने नासिका द्वारा स्वास को भरेंगे छोड़ेंगे लेकिन हलकी हलकी खराटे की आवाज आए मेरी जो गले की जो मास पीश्या है उसको स्वास छूता हुआ जाएं करें जी शुरू करें हलका हलका खराटों का आपने प्रियास करना है हो या ना हो कोशिस करनी है बस करिए जी करिए इससे थाइराइड की गरंतिया परभाव में आती है और थाइराइड के रोगियों के लिए भूत ही उत्तम इस्तिती है इंटी की जितनी भी प्रोलम्स होती है सारी की सारी ठीक हो जाती है हो या हो या की प्रोम्स हो बाती है आती है करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, बंद आखों में करते जाएं, महिलाओं के लिए तो बहुत ही विसेश उप्योगी है ये प्रानया, जनरली थाइराइड का रोग महिलाओं में ज़्यादा पाय जाता है। आवर्ती को पूरा करते हुए वापिस आएंगे, गर्दन कमर सीधी हो जाए, समन्य स्वास में लगा थार चेहरे पर, खुसी हो, परसंता हो, मुस्कुराहट हो। सुवह सवेरे पक्ष्यों की मधुर धवनी, रिसी मुनी हमारे इस वक्त सुंदर साधना करते हैं। उसकी जो वाइब्रेशन्स होती है, उसका जो ओरा होता है। पूरे वातावन में हम जब साधना करते हैं, तो उससे connection होता है हमारा। सूर्य वेदी प्रानयाम करेंगे जी, दाएन हाथ की प्रानयाम मुद्रा बनाएंगे, पाया हाथ जियान मुद्रा में रहेंगा। अंगुठे को रखेंगे दाई नासिका पर अनामिका को रखेंगे बाई नासिका पर अंगुठे को अटाएंगे बिना आवाज किये 4 की काउंटिंग में स्वास को भरें नासिका को बंद करें 6 से 8 की काउंटिंग में स्वास को रोकें आंत्री कुम्बक और फिर छे से आठ की काउंटिंग में लेट से स्वास को भार निखा लें बिना वाज किये पुने राइट साइड से चार की काउंटिंग में स्वास को भरें दोनों ना सिकाएं बन स्वास को रोकें तद पस्चात लेट साइड से स्वास को भिना वाज किये बहार निकालें पूरी तरह आपको समझ में आ गया होगा हर बार राइट साइड से स्वास को भरना है जितनी देर हम स्वास को भरें उससे कुछ पल हमने ज़्यादा देर स्वास को आंत्रिक कुम्बक में रोकना है और इसी परकार फिर हमने स्वास को भार भी निकालना है उसमें भी भरने से थोड़ा सा ज़्यादा समय लगे करते जाएं जी सूर्य नाड़ी हमारी परभाव में आएगी सर्दियों के जो भी रोग होते हैं दोस होते हैं वो सारे के सारे दूर होंगे कोई मुश्किल प्रानयाव नहीं है ना कोई शक्ति लगानी है हमने लेकिन जो भुजुर्ग साती हैं जिनको स्वास अमन्दी रोग हैं वो स्वास को रोकेंगे नहीं बस नोर्मल अपने इसी किरिया को करते जाएंगे राइट से जैसे ही भरा उसी वक्त आप लेप्ट से धीरे धीरे बहार निकाल देगे करते जाएं जी कमर को गर्दन को सीधा करें ताकि साटों चक्र हमारे प्रान शक्ति से पोसित हों लाभानवित हों गर्दन लगातार सीधी हो लगातार मुस्कराट हो चेहरे पर मूल बंद लगाकर कर सकें तो मूल बंद भी लगा लें हर आवर्ती में महसूस करें इस स्वास के साथ परहू का असिरवाद परहू की दिवे शक्तियां हमारे अंदर आ रही है और हर स्वास के साथ मेरा तनाव जा रहा है भार मेरे स्रीर के रोग धीरे धीरे भार जा रहे है मेरे जो नेगेटिव विचार है वो धीरे धीरे भार जा रहे हर आवर्ती को एंजोई कीजिए कि सामान्यत है इस प्राणयाम को सर्दियों में करवाए जाता है अनुलोम विलोम को हम कभी भी कर सकते हैं एवर ग्रीन बाई और से स्वास को छोड़ते हुए आएंगे वापेस हाथ नीचे ज्ञानमुद्रा में कुछ पल के लिए महसूस करें कैसा आप महसूस कर रहे हैं कैसा लग रहा है समन्य स्वास लेते रहें छोड़ते रहें पाओं के स्थिति अपनी चेंज करना चाहें बीच में विस्राम के बगताप सीधा करना चाहें कर सकते हैं चलिए जी एक और प्रानयाम करते हैं ये भी कई दिनों से हमने नहीं किया अभी हमारे स्वीर में गर्मी आई इससे अब थोड़ी खंडग भी आएगी और दातों के रोग भी दूर होंगे दोनों हाथ पलटकर गुटनों पर लगाएं सीध कारी प्रानयाम दातों को आपस में भीच कर मुख द्वारा दातों के मध्य से शक्ति लगाते वे स्वास को अंदर खीचिए मूल बंद लगाकर स्वास को अंदर रोख लीजिए होने दे शरीर में पेट में हलचल जब ना रुका जाए नासी का द्वारा बिना आवाज किये धीरे धीरे स्वास को भार निकाल दे दो से तीना वर्थिया और करें इसकी करिए जी बहुत बढ़िया कर रहे हैं स्वास भरने की आवाज आएगी जी दातों में ठंडा गरम जो लगने की सिकायत होती है वो दूर हो जाती है पायरिया का रोग ठीक होता है मुख की गंदी स्मेल ठीक हो जाती है करिए जी करिए भोत बढ़िया कर रहे हैं आप लोग कमर को गर्दन को सीधा रखके करने जी सभी क्रियाओं को अंतिम आवर्ति करेंगे रोकना है स्वास को यथा संभव जब स्वास को भार्ण का लेंगे तो खुद को भी आवाज नहीं आनी चीए और स्वास को नासिका द्वारा आपने धीरे धीरे भार छोड़ना है आवर्ति को पूर्ण करें समन्य स्वास मुस्कुराते रहें जी अंतिम प्रानयाम भ्रामरी प्रानयाम उसके बाद ध्यान करेंगे हम आगे की दोनों उंगलियां आखों पर नीचे की दोनों उंगलियां supports पांचावर्थियां करें में अंगुठों से कान को बंद करें जीवा को तालू से लगाएं मूल बंद लगा कर सुरू करें अजय जी, मदर गुंजान। आवर्ति को पूरा करते हुए आएंगे हाथों को ज्यान मुद्रा में ले लें। सुकद एहसास। हाथों को ब्रह्मांगली मुद्रा में भी ले सकते हैं। अब अपनी सुधा के हिसाब से बैठें अगले पंद्रा मिनट। पदमासन हो वजरासन हो चेर पर बैठना चाहें। पर बैठें। सभी की कमरगरदन बिल्कुल सीधी है। कोसिस करें। इसी परकार तेरी मेरुधंड सीधी रहे। आईए उस परहू का नाम लें। हर नाम में परहू का एसास करना है। हर नाम में परहू की अनुभूती करनी है आपने। बुरे मन से पुकारें। आसुआ जाएं हमारे परहू को पुगारते हुए। हर आवर्ती में हम खुस हो। इस पर्स हमने फील करना है परहूगा। भरें स्वास्त। अम् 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 अम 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 शान्त शान्त भाव से बैट कुछ पर जुड़ जाएं परफु के साथ भैसूस करें विशेष वैब्रेशन्स को ऐसा परतीत हो आपको चारो दिसाव में मेरे सुंदर परहु का नाम सुंदर नाम का गुंजायमान हो रहा है इस ओम की वैब्रेशन्स से विशेष परभाव जो श्रीर पर पड़ा है उसको मैसूस कीजिए लगातार परहु का एसास हो लगातार मुस्तान हो खो जाएं सानद इसी अवस्ता में बंद आखों में बैठे रहेंगे पिरियल भोथ ही सुंदर घाती है भोथ ही प्यारी आवाज मधूर आवाज इतनी बड़िया साधना तो एक छोटा एक भजन पांच मिनट के लिए मैं चाहूंगा पिरियल हमारे को एक भजन भी सुनाए झालए झालां पिरियल आवारे को एक भांच बंद कर दो एक भी सुनाए झालां झाल्ट एक भांच जन्गर जाए एक फकीरा आया शरडी गाओं में आँ बैठा एक नीम की थंडी छाओं में एक फकीरा आया शरडी गाओं में आँ बैठा एक नीम की थंडी छाओं में होटों पे मुसकान है चाले पाओं में आँ बैठा एक नीम की थंडी छाओं में कभी अल्ला अल्ला बोले कभी राम नाम गुण गाए कभी अल्ला अल्ला बोले कभी राम नाम गुण गाए कोई कहे संत लगता है कोई पीर फकीर बताए कोई अल्लाह अल्लाह बोले कभी राम नाम गुण गाए कोई कहे संत लगता है कोई पीर फकीर बताए जाने किस से बाते करे हवाओं में आँ बैठा एक नीम की ठंडी छाओं में एक फकीरा आया शिरडी गाओं में आँ बैठा एक नीम की ठंडी छाओं में होटों पे मुसकान है छाले पाओं में आँ बैठा एक नीम की ठंडी छाओं में है कौन कोई ना जाने कोई उसको ना पहचाने है कौन कोई ना जाने कोई उसको ना पहचाने चोला फकीर का पहना देखो जग के दाताने है कौन कोई ना जाने कोई उसको ना पहचाने चोला फकीर का पहना देखो जग के दाताने देखो सब की मांगे खैर दुआओं में आ बैठा एक नीम की ठंडी चाओं में एक फकीरा आया शरीडी गाओं में आ बैठा एक नीम की ठंडी चाओं में होटो पे मुसकान है चाले पाओं में आ बैठा एक नीम की ठंडी चाओं में वो जिसको हाथ लगाए उसका सब दुख मिट जाए वो जिसको हाथ लगाए उसका सब दुख मिट जाए वो दे दे जिसे विभूती हर खुशी उसे मिल जाए काटे चुब कर फूल बिछाए राह में आ बैठा एक नीम की ठंडी चाओं में एक फकीरा आया शिरडी गाओं में आ बैठा एक नीम की ठंडी चाओं में होठो पे मुसकान है चाले पाओं में एक नीम की ठंडी चाओं में ठंडी चाओं में ठंडी चाओं में थैंक यूँ भो थी प्यारा भजन भो थी प्यारी आवाज आख बंद करके इसी परकार बैठे रहें पर्भू का ध्यान करें सुभे की ये साधना पूरे परिवार के साथ हम परति दिन करें पर्भू को हिर्दय में धान करें पर्भू का असिरवाद महसूस करें पर्भू का सर अपने हाथ पर महसूस करें आज की कक्षा को भी स्राम देते हैं एक लंबी ओम धानी के लिए सब गहरा लंबा स्वास भरेंगे ओम ओम स्वांति रोषध्या शांति वनस्पत्या शांतिर विष्वे देवा शांतिर ब्रह्म शांति शांति सर्वेग्वन शांति Guide मेश शांति ब्रह्डड़गे शांति 뭔 शांति शांति रफे शांति शांति जांति रेदि छी ओम शांति रेदि ओम कुछ पर इसी शान तवस्था में बैठे रहें आखें मन करके बैठे रहें जिन साधक साधिकाओं के पास और अधिक समय हो तो और थोड़ी देर प्रफु के ध्यान में बैठे रहें खोए रहें इस आनन्द में कि बाकी साधर दोनों हाथों का अपस में बंद आखों में घर्शन करेंगे जो विश्य सुर्जा उश्पन हो उसे अपने पूरे श्रीर पर धान करेंगे मुष्मंदल पर धान करेंगे बड़ी कोमलता के साथ नेत्रों को खोलेंगे आज के आनन्द के लिए इसवर का पुने एक बार बहुत बहुत धन्यवाद प्रियल का बहुत बहुत धन्यवाद इसी प्रकार योग से जुड़ी रहें पूरा प्रिवार योग से जुड़ा हुआ है हमेशा जुड़ा रहें इसी प्रकार बीच बीच में हमारे को करें भोती बढ़िया आज की साधना रही नए आसन हमने करवाए कैसा आपको लगा उसके बारे में जरूर आप कमेंट्स कीजिए बाद में कीजिए जब हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाए अभी साधना कंप्लीट हो जाए कोई और सुझाव हो जरूर दीजिए आप अपना ख्याल रखिये स्वस्त रहिए वेस्त रहिए मस्त रहिए भोद भो धन्यवाद आप सभी का